नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. आज मंडी लोकसभा की चुनावी रैली में kangana ranaut का सारा कर्ज उतार गए पीएम मोदी। मान सम्मान और अपमान की राजनीति करने में विश्वगुरु पीएम मोदी ने कंगना का भर भर कर मान सम्मान किया और कंगना के अपमान का मुद्दा उठाते हुए गांधी परिवार पर जो बोला उसका लॉजिक थोड़ा समझ नहीं आया। पीएम मोदी ने कंगना के अपमान का मुद्दा उठाते हुए क्या कहा मंडी लोकसभा की चुनावी रैली में, पीएम मोदी का यह बयान सुनिए कि गांधी परिवार पर ऐसा कटाक्ष करने की आखिरकार क्या जरूरत थी। और पीएम मोदी के इस भाषण का आगे विश्लेषण भी करेंगे। पहले सुनिए क्या कहते हैं पीएम मोदी।
आज भारत का भविष्य लड़ाकू विमान उड़ा रही हमारी बेटियां हैं, इसलिए बहन कंगना भी सिर्फ हमारी कैंडिडेट भर नहीं है, ये देश के नौजवानों की, हमारी बेटियों की एस्पिरेशंस को रिप्रेजेंट करती है। बेटियां भी एकदम नई फील्ड में जाकर अपने दम पर सक्सेसफुल हो सकती है, ये इस विश्वास को रिप्रेजेंट करती है। लेकिन साथियों, कांग्रेस उसी दकियानुसी सोच में डूबी हुई है। आपने देखा है, अपने दम पर सफलता हासिल करने वाली बेटियों को कांग्रेस क्या बोलती है? कांग्रेस ने मंडी का नाम लेकर कंगना जी के लिए जो भद्दी बातें कही है, वो मंडी का अपमान है, छोटी काशी का अपमान है, वो हिमाचल का अपमान है, हिमाचल की हर बेटी का अपमान है। जिस हिमाचल में शिकारी माता, मां ज्वाला, मां चिंतपूर्णी, मां भीमा काली की पूजा होती है, वहां की बेटी का ऐसा अपमान आज तक कांग्रेस के शाही परिवार ने इसके लिए माफी तक नहीं मांगी है। क्या आपको ऐसा अपमान मंजूर है क्या? ऐसा अपमान करने वालों को सजा देंगे क्या? इस चुनाव में हर पोलिंग बूथ में चुन चुन करके इनको साफ कर दीजिए।
तो पीएम मोदी ने कंगना के अपमान का मुद्दा उठाते हुए शाही परिवार यानी गांधी परिवार को घसीट दिया। गांधी परिवार का कंगना के अपमान से क्या लेना देना। सुप्रिया श्रीनेत के इंस्टाग्राम अकाउंट से वो पोस्ट हुआ था जिसमें मंडी लोकसभा से उम्मीदवारी के बाद एक घटिया पोस्ट किया गया था और उसके लिए सुप्रिया श्रीनेत ने माफी भी मांगी थी और यह भी कहा था कि यह पोस्ट मैंने नहीं किया, किसी और ने कर दिया और उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो यह कहा था सुप्रिया श्रीनेत ने। गांधी परिवार का आखिरकार इससे क्या लेना देना है? क्या बीजेपी नेताओं की किसी हरकत पर पीएम मोदी माफी मांगते हैं?
क्या एनडीए के उम्मीदवारों के गैर कानूनी काम पर पीएम मोदी माफी मांगते हैं? प्रज्वल रेवन्ना, जिनके लिए पीएम मोदी ने प्रचार किया, उन पर हजारों महिलाओं के शोषण का आरोप है, सैकड़ों महिलाओं के शोषण का आरोप है। तो क्या पीएम मोदी ने आज तक उनके प्रचार करने के लिए माफी मांगी कि मेरे से गलती हो गई, मुझे माफ कर दो कि मैंने ऐसे व्यक्ति का चुनाव प्रचार किया? पीएम मोदी ने बाकायदा प्रज्वल रेवन्ना के लिए वोट मांगे थे इस लोकसभा चुनाव में, तो क्या पीएम मोदी ने माफी मांगी? और गांधी परिवार आखिरकार क्यों माफी मांगे? अगर kangana ranaut का मान सम्मान है तो गांधी परिवार का भी मान सम्मान है। kangana ranaut अगर मंडी की बेटी है तो विक्रमादित्य भी मंडी के बेटे हैं। kangana ranaut रोजाना उनका अपमान करती हैं, कहती है इधर छोटा पप्पू है, दिल्ली में बड़ा पप्पू है। जब kangana ranaut दूसरों के लिए ऐसी भाषा का इस्तेमाल करती हैं तो मान सम्मान सबका है। और कंगना के बयानों पर जहां तक गांधी परिवार का लेना देना है, जब प्रियंका गांधी से kangana ranaut के उल जलूल बयान को लेकर एक रिपोर्टर ने सवाल पूछा था तो प्रियंका गांधी ने कहा था कि देश में और भी बड़े मुद्दे हैं, आप चाहती हैं कि मैं kangana ranaut की मूर्खता पर बयान दूं, तो साफ बोलने से इनकार कर दिया था। तो गांधी परिवार आखिरकार क्यों माफी मांगे? और अगर बेटियों की इतनी परवाह है पीएम मोदी को तो यह खबर देखनी चाहिए। यह कर्नाटक के गृह मंत्री का बयान आप देख सकते हैं कि प्रज्वल का राजनीतिक पासपोर्ट रद्द करने के अनुरोध पर केंद्र ने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया। तो बुलेट की रफ्तार से काम होना चाहिए। अगर कोई बेटियों का गुनाहगार है, अगर संगीन आरोप है, तो कर्नाटक सरकार के अनुरोध पर अब तक प्रज्वल रेवन्ना का राजनयिक पासपोर्ट रद्द हो जाना चाहिए था। प्रज्वल रेवन्ना के अलावा बृजभूषण शरण सिंह के बेटे को टिकट दे दिया, जिन पर पहलवानों के शोषण का आरोप है, उसके बावजूद उनके बेटे को टिकट दे दिया गया। बीजेपी के अनेक नेताओं पर गंभीर आरोप लगे हैं बेटियों के मामले में, तो क्या पीएम मोदी ने उन सब के लिए माफी मांगी है? शाही परिवार यानी गांधी परिवार ने आखिरकार जब kangana ranaut पर कुछ बोला नहीं तो आखिरकार माफी क्यों मांगी जाए? इसके अलावा पीएम मोदी एक और क्या बयान देते हैं इस चुनावी रैली में, कांग्रेस पर कटाक्ष करते हुए kangana ranaut के मुद्दे को और आगे बढ़ाते हुए क्या कहते हैं, जरा सुनिए।
भाई और बहनों, ये कांग्रेस अभी भी 21वीं सदी में नहीं आ पाई है। लोग आगे बढ़ते हैं, कांग्रेस उल्टा चलती है। ये 20वीं सदी की तरफ, 19वीं सदी तरफ जा रही है। कांग्रेस का शाही परिवार घोर बेटी विरोधी है। पूरी कांग्रेस घोर महिला विरोधी है। लेकिन हिमाचल के मेरे परिवारजनों, मेरी बात लिख लीजिए, आप अपनी बेटियों को खूब पढ़ाइए, उनको खुला सुरक्षित माहौल देने और नई बुलंदियां देने की गारंटी ये मोदी की गारंटी है।
मतलब पीएम मोदी गारंटी दे रहे हैं और कहते हैं कि कांग्रेस और शाही परिवार महिला विरोधी है। तो महिलाओं के खिलाफ अपराध को लेकर जिन लोगों पर गंभीर आरोप है, पीएम मोदी की गारंटी आखिरकार वहां कहां चली जाती है? विनेश फोगाट को पीएम मोदी अपने परिवार की बेटी बताया करते थे। आज विनेश फोगाट जैसे पहलवान ये कहने को मजबूर हैं कि बृजभूषण के बेटे को टिकट देकर बेटियों के साथ कमाल का न्याय किया है पीएम मोदी ने। और इसके अलावा जो 21वीं सदी की राजनीति की बात की पीएम मोदी ने, तो क्या 21वीं सदी में ऐसी राजनीति होनी चाहिए कि अगर फला की सरकार आई तो आपके घर के टोटे खोले जाएंगे, आपकी लाइट काट लेंगे, मंगलसूत्र छीन लेंगे, गहने छीन लेंगे, दो कमरे छीन लेंगे, भैंस छीन लेंगे, साइकिल छीन लेंगे, टोटी खोले जाएंगे? तो क्या ये 21वीं सदी की राजनीति है? 21वीं सदी में क्या धर्म के नाम पर राजनीति की जाती है? 21वीं सदी की राजनीति में क्या देश की जनता को ऐसे मूर्ख बनाया जाता है कि अगर उनकी सरकार आ गई तो फैसला पलट देंगे, राम मंदिर पर ताला जड़ देंगे? क्या दुनिया के विकसित देशों में ऐसी राजनीति की जाती है? आप दावा करते हैं कि भारत को दो तक विकसित बना देंगे, तो क्या भारत धर्म की राजनीति के आधार पर राजनीति करके विकसित बन पाएगा? कायदे से देश के प्रधानमंत्री को मुद्दों पर राजनीति करनी चाहिए, लेकिन देश के प्रधानमंत्री हर बात में मान सम्मान ढूंढ लेते हैं। जनता को ऐसे मूर्ख बनाया जाता है कि देखिए मैंने फला देश का युद्ध रुकवा दिया, मैं ऐसे मिलता हूं, ऐसे हाथ मिलाता हूं, ऐसे गले मिलता हूं। और इस तरह के बयान देकर क्या अमेरिका के राष्ट्रपति इस तरह बयान देते हैं कि देखिए मैं भारत के प्रधानमंत्री से ऐसे गले मिलता हूं? दुनिया के विकसित देशों में इस तरह की बातें जग हसाई कराती हैं और हमारे देश के प्रधानमंत्री ऐसी राजनीति कर रहे हैं और दूसरे दलों पर आरोप लगाया जाता है कि देखिए फला दल 19वीं सदी की राजनीति कर रहा है। आप पीएम मोदी के ऐसे बयान को लेकर क्या सोचते हैं? और kangana ranaut के मान सम्मान का जो मुद्दा उठाया, क्या kangana ranaut वाकई दूसरों का मान सम्मान करती हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।